बच्चों V V M education में आप लोगों का स्वागत है। आज क्लास टेन का देखिए लास्ट मिनट सजेशन का आज हम लोग कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन के बारे में जानेंगे जो कि एग्जाम में आने वाला है। देखिए देखिए जैसे भौतिक भूगोल, इसमें से ये देखिए 5 मार्क्स का भौतिक भूगोल में से दो आएगा, तो पांच गुने दो तो ये दस मार्क्स का यहां से आएगा। और उसके बाद आर्थिक और उसके बाद देखिए आएगा प्रादेशिक भूगोल से, तो इसमें आप लोग कीजिएगा। तो पहले पांच ये जानेंगे हम लोग भौतिक भूगोल से। देखिए भौतिक भूगोल में क्या है कि पहला जो क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप लोग जरूरी पढ़ लीजिएगा। नदी और हिमनद के अपरदन कार्य से बनने आ, बनने वाली स्थलाकृति का सचित्र वर्णन कीजिए। देखिए इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, चित्र बना के उसका वर्णन भी करना होगा। उसके बाद देखिए दूसरा महत्वपूर्ण जो है ये है कि मरुस्थल के विस्तार के क्या कारण है, इसे कैसे नियंत्रित किया जा सकता है या रोका जा सकता है। तो ये दोनों कर लीजिएगा तो बहुत ही, ये देखिए ज्यादा से ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है ये है, ये ज्यादा ही इंपॉर्टेंट है, हालांकि इसको भी आप लोग एक बार पढ़ लीजिएगा। देखिए ये उसके बाद जो है वर्षा कितने प्रकार के होते हैं, प्रत्येक का वर्णन कीजिए। देखिए ये आ सकता है, या नहीं तो बोल देगा कि किसी वर्षा कितने प्रकार के होते हैं, किसी एक का वर्णन कीजिए, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। उसके बाद देखिए वायुमंडलीय तापमान में भिन्नता के कारण, देखिए वायुमंडल में तापमान में भिन्नता के का, क्या कारण है, ये जरूरी पढ़ लीजिएगा एक बार। उसके बाद देखिए वैश्विक उष्णता के प्रभाव का संक्षिप्त विवरण दीजिए, तो ये देखिए ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इसको भी एक बार जरूर देख लीजिएगा आप लोग। उसके बाद देखिए वायुमंडल को प्रभावित करने वाले कारक का व्याख्या कीजिए, तो ये देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इसको आप लोग एक बार जरूर देखिएगा। उसके बाद देखिए ज्वार भाटा उत्पन्न होने के कारण का वर्णन, ये ज्वार भाटा उत्पन्न होने के कारण, और ये भी पूछ सकता है आप लोग को चार नंबर में पूछेगा ज्वार भाटा के अंतर में क्या कारण है का अंतर होता है, तो ठीक है ये भी देख लीजिएगा। ज्वार भाटा का मानव जीवन पर प्रभाव का वर्णन कीजिए, मतलब मानव जीवन पर क्या प्रभाव पड़ता है ज्वार भाटा का। समुद्री धारा की उत्पत्ति के कारण का व्याख्या कीजिए, भले ही बाद में लिखा है लेकिन ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग बहुत अच्छे तरीके से देख। अब देखिए प्रादेशिक भूगोल, प्रादेशिक भूगोल से भी अब क्या, क्या आता है, जैसे वहां दो आता है तो यहाँ पे भी अब क्या होगा, पांच नंबर का दो आएगा तो दस नंबर का यहां से आएगा। उसके देखिए इसमें से आपको दस नंबर में चार नंबर में भी आ सकते हैं, तो इसको महत्वपूर्ण पड़ेगा। जैसे कि उत्तर भारत की नदी एवं दक्षिण भारत की नदी में नदी में क्या अंतर है, मतलब ये जो नदी है इसमें अंतर क्या है, इसके बारे में जानना है। इसके बाद देखिए महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसमें से कोई एक आएगा ही। देखिए जैसे कि इससे पहले जो है धान आया है, तो अब देखिए चाय, गन्ना, कपास, कॉफी, गेहूं की खेती के लिए अनुकूल भौतिक अवस्था का वर्णन। देखिए इसको ज्यादा से आप लोग सबको एक एक बार देख लीजिएगा, विशेष करके चाय को और कॉफी को बहुत ही अच्छा से देखिएगा। उसके बाद मिट्टी के कटाव के क्या कारण है, मिट्टी का जो ये कटाव होता है उसका मूल कारण क्या है। और ये देखिए भारत, भारत में कृषि की समस्या और उनके समाधान का वर्णन किया। भारत में क्या क्या है कारण की जो कृषि की समस्या होती है और उसका समाधान किस प्रकार किया जा सकता है, तो इसके बारे में आप लोग एक बार जरूर देख लीजिएगा जाते जाते एग्जाम में पहले से। उसके बाद देखिए है कि भारत की जल, जलवायु पर किन किन बातों का प्रभाव पड़ता है, उदाहरण सहित, उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। उदाहरण सहित किन के किस किस प्रकार भारत के जलवायु पर, भारत के, नहीं तो ऐसे आ सकता है भारत के जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक का वर्णन कीजिए, तो ऐसे भी पूछ सकता है आप लोग को। तो दोनों में से देख लीजिएगा, एक एक बार इसको जरूर देखिएगा। देखिए उसके बाद पेट्रो रासायनिक उद्योग के मुख्य रूप से पश्चिम भारत में स्थित होने के क्या कारण है, मतलब विकास होने का क्या कारण है, ये क्यों इधर विकास हुआ, ये जो पेट्रो रासायनिक है वह मुख्य रूप से पश्चिम भारत में ही क्यों हुआ, तो ये आप लोग देख लीजिएगा। उसके बाद देखिए ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, भारतीय भारतीय अर्थव्यवस्था में रेलवे का योगदान, किस प्रकार भारतीय अर्थव्यवस्था में रेलवे अपनी भूमिका निभाती है। उसके बाद देखिए ये चार नंबर के लिए है, बाकी ये पांच नंबर के लिए था, इसमें चार नंबर के लिए में भी आप लोग कुछ देख लीजिएगा। तो जैसे देख सकते हैं कि अब अपशिष्ट प्रबंधन क्या है और है व्याख्या कीजिए। देखिए पिछले साल ये क्या था, रेडियो सिलेबस में था, तो ये इससे क्वेश्चन नहीं आया था, इस बार आने का पूरा संभावना है, तो इसीलिए इसको बहुत जरूरी दे, देख ही लीजिएगा। उसके बाद भागीरथी हुगली नदी में अपशिष्ट प्रबंधन के प्रभाव का वर्णन, क्या प्रभाव पड़ा इसका वर्णन आप लोगों को करना है। अपशिष्ट प्रबंधन में छात्रों की भूमिका, अब देखिए यहाँ पे ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि पहले मैंने कहा कि ये तीनों क्वेश्चन इस बार आएगा, पिछले साल नहीं आया था, क्योंकि पिछले साल रेडियो सिलेबस के अंतर्गत में ये पाठ नहीं था। अब देख सकते हैं अपशिष्ट प्रबंधन में छात्रों की भूमिका, छात्र क्या भूमिका, किस प्रकार अपशिष्ट प्रबंधन कर सकते हैं। उसके बाद देखिए यहां से जो उपग्रह मानचित्र एवं स्थलाकृति मानचित्र में क्या अंतर स्पष्ट कर, देखिए यहां से पांच नंबर का इसमें से नहीं आता है लास्ट चैप्टर में से, तो ये ये देखिए देखे होंगे आप लोग उपग्रह चित्र एवं स्थलाकृति का मानचित्र, इसमें जो पांच नंबर का नहीं आता तो यहां से चार नंबर का ही आता है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण चार नंबर के लिए हो जाता है। उसके बाद देखिए उपग्रह चित्र का उपयोग एवं महत्व को लिखे, उपग्रह चित्र का क्या जो उपयोग होता है और महत्व, साथ ही आप लोग ये देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, किंतु इसको भी आप लोग एक बार देख लीजिएगा। उपग्रह चित्र की विशेषता का उल्लेख कीजिए, विशेषता क्या क्या होता है, ये जो उपग्रह चित्र का है क्या क्या विशेषता है। उसके बाद देखिए नदी के परिवहन कार्य की तीन विधि का संक्षिप्त वर्णन कीजिए, इसमें देखिए तीन विधि विधि का भी कर सकते हैं, नहीं तो स्थलाकृति ये भी देख लीजिएगा। उसके बाद प्रति चक्रवात और चक्रवात में अंतर, ये जो है प्रति चक्रवात और चक्रवात में क्या क्या अंतर है, इसको एक बार आप लोग एग्जाम में जाने से पहले जरूर देख लीजिएगा।
और ये बहुत ही चार नंबर के लिए महत्वपूर्ण है। पंजाब एवं हरियाणा में कृषि विकास के कारण का उल्लेख कीजिए। देखिए पंजाब और हरियाणा में जो है कृषि का विकास इतना हुआ है तो क्यों हुआ है, इसके कारण का उल्लेख आप लोग को करना। भारत में जनसंख्या वृद्धि के क्या कारण है, भारत में इतना जो जनसंख्या वृद्धि हो रहा है, अब देखिए हाँ, भारत की जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ रही है, तो इसका क्या कारण है वृद्धि का, तो ये आप लोग देख लीजिएगा।